जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी, जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी, आंसुओं की आंसुओं की ए आंसुओं की बारिश में तुम भी भीग जाओगे। दिल की गिरह खोल दो, चुप ना बैठो, कोई गीत गाओ। हाँ, महफिल में अब कौन है अजनबी, तुम मेरे पास आओ। दिल की गिरह खोल दो, चुप न बैठो, कोई गीत गाओ। वो रोए बहुत बेवफाई के बाद, मेरी याद आई जुदाई के बाद।
गंगा जमनी तहजीब जो है वो हमारे मुल्क की पहचान बनी है, और फिर जो रब है वही राम है का संदेश देने वाले सूफ़ी संत हाजी वारिस अली शाह की दरगाह पे इन दिनों एक बहुत बड़ा मेला चल रहा है, तारीख़ी मेला है जो कि एक सदी से ज़्यादा का वक्त हो चुका है जब से ये यहाँ पे मेले का आयोजन हो रहा है। बड़े बड़े प्रोग्राम्स होते हैं, इसमें हिंदुस्तान के बहुत बड़े बड़े कलाकार भी आते हैं। अभी आपने देखा था रूप कुमार राठौर साहब आए थे, लेकिन आज जिनकी मुलाकात हम कराने जा रहे हैं आपसे, उनकी इस खानकाह से बहुत ज़्यादा निस्बत भी रही है। जब एट्टीज़ के दौर की शुरुआत होती है उस वक्त लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, कल्याण जी आनंद जी ऐसे बहुत सारे संगीतकार थे जिनकी धुनों पे हिंदुस्तान में बहुत सारे अच्छे अच्छे गाने आ रहे थे। उसी बीच में एक नाम आता है, वो नाम आया था नाजिया हसन का, और उन्होंने एक वो एक गाना लेके आई थी, आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में, एक एक बिल्कुल धूम मचा दी, एक अलग पहचान बना दी। फिर कुछ वक्त गुजरा और हिंदुस्तान के जो बॉलीवुड, क्योंकि वो संगीत के बारे में एक अपनी बड़ी पहचान हमारी उससे ही होती है, फिर एक अताउल्लाह खान साहब आए, उन्होंने भी बड़ी धूम मचाई। उसके बाद लेट नाइन्टीज़ में एक नाम आता है, और एक ऐसा नाम आता है कि जिसने पूरे हिंदुस्तान के लोगों को अपने एक ही गाने से दीवाना बना दिया। आ, तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे। हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं बॉलीवुड के एक बड़े सिंगर अल्ताफ़ राजा साहब से। बहुत बहुत खैर मकदम है सर आपका।
शुक्रिया, शुक्रिया जनाब।
तो भाई बात अगर शुरू हो तो सबसे पहले तो एक राहत इंदौरी साहब का एक शेर से आप हम लोग बात शुरू करते हैं कि वो नवाजने पे आए तो नवाज दे ज़माना, वो करीम ही ठहरे तो करम का क्या ठिकाना। तो ये जो आपके ऊपर एक करम की शुरुआत हुई थी, ये कैसे हुई?
ये तो सबसे पहले तो मैं मेरे मम्मी अब्बा की दुआएं हैं।
आ, उनका बहुत मेरे सर पे आज जो कुछ भी उन्हीं की बदौलत हूँ, आवाज़ से लेके शक्लो शबाहत लेके और जो भी है इंतख़ाब का करीना आप कह सकते हैं, सब उन्हीं का दिया हुआ है। और मेरे सब उस्ताद लोग हैं। और फिर बुज़ुर्गान दीन, पहले मैं जो कव्वाली करता था तो ऐसी ऐसी जगह पे बुलावा आता था कि जहाँ कोई सोच भी नहीं सकता था, तो ऐसी ऐसी खानका की ज़ियारतें हुई है। मैं खुशनसीब समझता हूँ अपने आप को। और ये सब हमारा काम ही दुआओं का होता है, तो दुआओं से ही मैं बना हूँ। जी
वो एक बड़ा फेवरेट गाना है आपका और आपने वो गाना सुना तो वो गाने ने आपकी ज़िंदगी को तब्दील भी किया। और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो हमारा इंटरव्यू हो रहा है उस गाने से वो दिल की गिरह खोल दो, चुप ना बैठो कोई गीत गाओ, तो आप गिरह कुछ खोल दीजिए उस बारे में। जी।
जी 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 हाँ। दिल की गिरह खोल दो, चुप ना बैठो कोई गीत गाओ, हाँ महफिल में अब कौन है अजनबी, तुम मेरे पास आओ, दिल की गिरह खोल दो, चुप न बैठो कोई गीत गाओ। ये गीत देखकर बस एक ऐसा लगा कि मैं कंपोज़र बनूं। आ, उसका जो ऑर्केस्ट्राइजेशन था और सिंगिंग थी लता जी की, मन्ना डे जी की, तो और पिक्चराइजेशन था फिरोज़ खान साहब पे और नरगिस दत्त जी पे, तो वो देख के बस एक अलग सा मैं खो सा गया था मैं तो, क्योंकि उसके पहले की ज़िंदगी थोड़ी बिखरी पड़ी थी आवारगी के अंदर, तो बस फिर वो धुन लगी तो पहले कंपोज़र बनने का आ, सोचा, तो मम्मी ने, हमारे मम्मी अब्बा ने आ, प्रकाश शर्मा जी के पास मुझे भेजा और इकबाल खान साहब से मुझे ढोलक सिखवाई, हारमोनियम सिखवाया। फिर एक दिन मम्मी ने मेरी आवाज़ सुनी तो उन्होंने बेटा बोले कि तू गायक बन, तेरी आवाज़ बहुत अच्छी है और तेरे अब्बा के जैसी आवाज़ है, पहाड़ी आवाज़ है, तो you should go to in a singing field. और फिर उसके बाद फिर गोविंद प्रसाद जयपुर वाले जी से तरबियत ली संगीत की, और इस तरह इस आज
एटी नाइन में करियर की शुरुआत हुई थी।
एटी नाइन में करियर की शुरुआत हुई थी। मेरे वालिद साहब जो थे आ, उनके कुछ पहचान वाले प्रोग्राम्स होते थे, तो छोटा उदयपुर में मुझे उन्होंने मुझे आ, ये बड़ौदा और एमपी के बॉर्डर पे है महू महू करके, उधर उनके बीच में छोटा उदयपुर है, तो वहाँ मुझे मेरा पहला प्रोग्राम स्टेज शो पे उर्स में भेजा था मुझे। और वहाँ से फिर धीरे धीरे छोटे छोटे महफिलों में, उर्स में और बर्थडे पार्टी में, शादी में और गैदरिंग के अंदर और खानका में ऐसा मैं गाने लगा। और उसके बाद फिर एल्बम बन गया और फिर उसके बाद की कहानी।
ये एल्बम जिसने एक धूम मचा दी पूरे हिंदुस्तान के अंदर, इस इसके क्रिएशन के बारे में थोड़ा सा बोलिए।
इसका क्रिएशन मैं इसको लफ्ज़ों में मैं बयान ही नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे वालिद साहब से मैंने इंतख़ाब का करीना सीखा। मैंने घर में तमाम किताबें होती थी, जाना जाना अहमद फराज साहब की, कतील शिफाई साहब की, आमुख्ता, परवीन परवीन शाकिर जी की, और बशीर बद्र साहब की आमद, इकाई, वो नाम भी मुझे ज़बानी याद है। वसीम बरेलवी साहब की, पूरन सिंह हुनर, नरेश कुमार शाद, अच्छे अच्छे शायरों की किताब मेरे वालिद वालिद को शौक़ था, वो सबका मजमुआ बनाते थे, एक एक रदीफ़ में लेके सबकी गज़लों का तलाश करना। तो ये इसके अंदर जो भी शेर है, इसके अंदर क़ताअत है, तुम तो ठहरे परदेसी में, ये मेरी खोज की हुई इंतखाब है। और इसके अंदर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, वो भी मैंने एक डाइजेस्ट में से निकाली थी। अब मैं वो डाइजेस्ट का नाम भी भूल गया। मैं मैं किराया दे के मैं लेके आता था डाइजेस्ट, और उसमें से भी मैं कुछ अलग अलग शायरों के कलाम ढूंढता था। तो उसके अंदर से वो डाइजेस्ट में से मैंने वो नज़्म निकाली थी, जब तुमसे इत्तफ़ाक़न मेरी नज़र मिली थी। और इस तरीके से उसको चस्पा करके वो एक चीज़ बनी। और एक मैंने फ्यूज़न गज़ल को मैंने कव्वाली के अंदाज़ में गाया, और वो कुछ एक नया एक एक्सपेरिमेंट था, लोगों को लग गया।
तो ये पूरी टीम कैसे तैयार हुई थी?
पूरी टीम नहीं, मैं मैं अकेला ही मैं अपना करता था। मैं आ, ये ज़हीर आलम साहब का मतलब
नहीं, इस इस गाने पे, इस एल्बम को जब आपको निकालना था तो इसका म्यूज़िक भी कैसे?
म्यूज़िक वो सब वो पहले मैं महफिलों में गाता था। इससे पहले मैंने जी टी वी में भी गाया था। मैंने जब जी टी वी लॉन्च हुआ था नाइनटीन नाइन्टी थ्री में, सरताज जंगे कव्वाली, उसके अंदर सुभाष घई साहब के अपना ये राइटर थे आ, कमलेश पांडे जी, वो उसके वो होल एंड सोल थे। उन्होंने मेरा वो लिया था, ऑडिशन लिया था मुझे, और मुझे पास किया था, और फिर मैंने उसमें उसमें गाया था, और उसकी वजह से मुझे शोज़ आने लगे थे, और फिर हर महफिलों के अंदर फरमाइश आती थी। तो इस तरीके से जब वो मेरा पहला अपना एल्बम तो सजदा रब को कर ले आया है वीनस से, डिवोशनल एल्बम था। लेकिन उसके बाद फिर ये एल्बम हमने मैंने सोचा, उनसे अप्रोच किया शफ़ी नियाज़ी साहब से, जो वीनस में थे, उर्दू का जो डिपार्टमेंट देखते थे। तो उन्होंने सुना तो उनको पसंद आया, तो फिर उन्होंने इसका कैसेट निकाले हम। इसके अंदर वो दूसरी भी गज़लें ही हैं सब, खाली एक पंगा ले लिया को छोड़ के जो एक गीत है उसमें भी एक सबक सबक आमेज़ी गीत है, एक सबक देने का तरीका है कि लोग जानबूझकर पंगा ले लेते हैं तो क्या हाल होता है। तो उसके अंदर भी एक वो गज़ल है, मेरी याद आई जुदाई के बाद, वो रोए बहुत बेवफाई के बाद, क़ैसुल जाफ़री साहब की आवारा हवा का झोंका हूँ। तो ये सब इंतखाबी बहुत, ये बनने में बहुत, जैसे शोले तो शायद दो तीन साल में बनी होंगी, लेकिन ये इंतखाब मेरे चार पाँच साल में बने होंगे।
तो ये उनसे आप मिले, आपने बताया कि अच्छा उन्होंने सुना, क्या लग रहा था कि आपको ये कॉन्फिडेंस था कि आने वाले वक्त में इतना बड़ा तहलका मचाएगा?
नहीं देखिए, आने वाले में एक तो कॉन्फिडेंट होता है कि ऑलरेडी उसकी वजह से मुझे शोज़ मिल रहे थे, तो शोज़ तो मिल रहे थे ना, मैंने लाइव गाया था, तो इतना तो कॉन्फिडेंट तो था कि लोग पसंद करेंगे। अब उसको एल्बम की शक्ल के अंदर बाकायदा म्यूज़िक के साथ तैयार करेंगे तो कुछ लोगों को नया ही लगेगा।
अब वो इतना लगेगा, ये तो आदमी कोई भी नहीं सोच के नहीं बनाता। हर संगीतकार, हर आर्टिस्ट यही सोच के बनाता कि भाई मेरी पहचान बन, लोग मेरी चीज़ को जाने। अब वो कितना जानेंगे ये कोई गारंटी नहीं ले सकता। अब वो ज़्यादा भी जान सकते, उससे भी ज़्यादा जान सकते हैं। तो अभी इससे तो मैं पूरी दुनिया घूम चुका हूँ इसके वजह से। तो आज भी बजता, अभी मॉस्को में था मैं पिछले पिछले महीने, उसके दो महीने पहले थाईलैंड गया मैं, तो उधर भी फरमाइश आती है सब जगह, हर गीत की आती है, दूसरे भी।
वो तो मतलब जैसे रमेश सिप्पी साहब ने बहुत सारी फिल्में बनाई, लेकिन शोले एक पहचान बन गई।
जी। शोले के अंदर
ऐसे तुम तो ठहरे परदेसी तो एक टैगलाइन आपके साथ
तो जो शोले के अंदर भी उन्होंने भी तो वो मेहनत की थी, उनको कॉन्फिडेंट था ना, seventy M M first time stereophonic sound, और वो घोड़े के टाप का टापों की आवाज़ के लिए स्टूडियो के अंदर बाकायदा टांगे को लाना और उसकी आवाज़ रखना, बहुत लंबी मेहनत है उसके अंदर। तो वही समझो ये वैसी मेहनत इसमें की गई है।
जो जिसकी वजह से आपकी पहचान बनी हो, वो वो अगर हमारे सब लोग एक लाइन अगर सुन लेंगे तो
जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी, जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी, आंसुओं की आंसुओं की ए आंसुओं की बारिश में तुम भी भीग जाओगे।
मतलब फिर उसके बाद रातों रात आप स्टार बन गए और जहाँ जाते होंगे एक भीड़ आपके पीछे आती होगी, तो आनी शुरू हुई वहीं से। तो अल्ताफ भाई, वो जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था, जो चेंज आए थे लाइफ में, फिर फिर कैसा महसूस होता?
नहीं, मैं तो मैं तो नॉर्मल तरीके से, क्योंकि I am a spiritual person, मैं एकदम सादी सादा ज़िंदगी के अंदर एकदम नॉर्मल रहता हूँ मैं तो उसको। और फिर मैंने अच्छे अच्छे आर्टिस्टों के अप्स एंड डाउन्स देखे, उरूज भी देखे और ज़वाल भी देखे, तो मेरे नज़र में ज़वाल ज़्यादा रहा है। तो मैंने अपने आप को पहले से ही अपने आप को डाउन टू यानी अर्थ तक, अर्थ से जुड़ा रहा हूँ मैं, और उसी वे से चलता हूँ।
आपका काफ़ी इंटरव्यूज़ में आप एक बात कहते हैं, बड़ा मशहूर भी है, कि आपके किसी उस्ताद ने बताया था कि आप ओवर कॉन्फिडेंट भी मत होना।
हाँ, वो हमारे गोविंद प्रसाद जी के ज़्यादा नर्वस भी नहीं होना और ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना। जब आप परफॉर्म परफॉर्म करने जाएं तो ये नहीं कि मैं अब दुनिया हिला के रख दूंगा, या ये भी नहीं कि अब, अब आज मैं कैसे गाऊंगा। मैं एकदम नॉर्मल, जैसे जितना रियाज़ किया है हमने उतना ही गाना है हमको, उससे ज़्यादा ज़्यादा तो हम नहीं गा सकते। हाँ, नर्वस हो जाएंगे तो कम गा सकते हैं। तो इसलिए जो जब भी हो तो एकदम जैसा नॉर्मल पहला शो करके करने जा रहे हैं, बस ये सोच के हम जाते हैं।
तो भाई जितने सिंगर्स पहले आते थे तो अमूमन बहुत स्टडी उन्होंने किया होता था, बड़ा प्रैक्टिकली वो सब कुछ सीख के आते थे। और आजकल की जो अब नई जनरेशन आ रही है उनमें अक्सर आप देखिए, एक तो उनके तलफ़्फ़ुज़ उनका नहीं सही बैठ रहा है उर्दू का। अब जैसे वो है ना कि कोई सागर दिल को बहलाता नहीं, अगर आपने सागर कह दिया तो सब बेकार हो गया। तो ऐसे लोगों के लिए क्या मैसेज है आप?
अब वो ठीक है, अभी आजकल को क्या कम उम्र का दौर है, संगीत पे लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं। पहले का दौर गया कि मैं कदा और मैं खाना और जो भी है लफ्ज़ काफ और काफ अपना जो है उसका फ़र्क हमको तो हमारे उस्ताद भी शफ़ी नियाज़ी साहब भी हमको बहुत उसमें टोकते थे उसके अंदर कि उसके अंदर ध्यान रखो। और मैं तो मेरे पास तो फ़िरोज़ुल लुग़ात वैसे भी रहती थी मेरी मेरे पास, आ, क्योंकि मैं इंग्लिश मीडियम से पढ़ा हूँ तो आ, मैं उर्दू लिख नहीं सकता, मैं पढ़ सकता हूँ। तो मैं जितने भी है वो मैंने हिंदी से उर्दू सीखी, तो एक एक लफ्ज़ों को मैं बा, बाकायदा स्टडी करता हूँ कि क्या कहाँ कौन सा कौन सा अरबी लफ्ज़ है, कौन सा पर्शियन लफ्ज़ है, कौन सा संस्कृत लफ्ज़ है, कौन सा, क्योंकि उर्दू सब मिली हुई है, तमिल भी है उसके अंदर और बहुत से लफ्ज़ है। तो ये कोशिश करता हूँ मैं कि यही होनी चाहिए अब। मगर आज कम उम्र में लोगों को तरक्की मिल जाती है, लोगों का ध्यान बस सुरों पे रहता है और उस वजह से उनको सक्सेस भी जल्दी मिल जाती है और वही रिप्लेसमेंट भी लोगों के पास ज़्यादा है, वो नहीं तो फिर कोई दूसरा आ जाता है, अगले साल तीसरा आ जाता है, चौथा आ जाता है। ये भी है एक प्रोज हैं तो एक कॉन्स भी है।
अच्छा, परफॉर्मेंस की तरफ, स्टेज परफॉर्मेंस की तरफ आपका ध्यान ज़्यादा रहा, फिल्मों में उतना आपने
मैं फिल्मों में अव्वल तो मैं फिल्मों के लिए मैंने कभी सोचा ही नहीं था। ये जो भी मिला ऊपर से ये खुदा की कहिए आप बोनस है मेरे पर, मेरे लिए कि उन्होंने मुझे माँ की दुआओं के, अब्बा की दुआओं के तुफ़ैल में फिल्मों में न गाना बल्कि उस परफॉर्मेंस भी करने के मौका दिया। तो वो ऐसे बहुत सी फिल्में हैं जिसमें डिमांड आई कि भाई आप भी गाओगे और आप भी परफॉर्म करोगे। तो अदरवाइज़ मैंने कभी प्लेबैक कर की कभी नहीं सोची मैंने, क्योंकि मेरा एक कोशिश रहती कि मैं कुछ नया सोचूं, कुछ नया। आज भी मेरी अपना जो तलाश जारी रहती है कि अच्छे अच्छे शायरों को मैं पढ़ता रहता हूँ। फ़ाखरा बतूल है और अभी अभी नई शायरा है पाकिस्तान की, उनके अच्छे अच्छे अशार है, ताबिश अब्बास ताबिश है जी। तो ये सब सबको पढ़ते रहता हूँ मैं आज भी।
मतलब भाई हमारी जो गंगा जमनी तहजीब, आपने तो उसमें जन्म लिया, आपका पालन पोषण ही उसी अंदर हुआ, और जो हमारी फिल्में हैं वो कहीं ना कहीं इस मामले में बड़ा अच्छा रोल भी अदा करती थी हमारी जो नेशनल इंटीग्रिटी। कुछ वक्त से कुछ ऐसी फिल्में आ रही हैं वो
अब देखिए फिल्म का तो मैं तो कुछ कह नहीं सकता मैं, क्योंकि ये जो उनका है एक अपना है, मैं स, मैं हूँ
नहीं, मैं सवाल सिर्फ ये कह रहा हूँ अल्ताफ़ भाई कि वो फिल्में ऐसे आ रही हैं जो किसी एक वर्ग पे रख के बनाई जा रही हैं और उन फिल्मों के बाद बड़ा मतलब डिस्प्यूट सा पैदा होता है, कंट्रोवर्शियल वो होते हैं। फिल्मों से तो मैसेज हमेशा समाज को बनाने का जाना।
नहीं तो अब वो तो, तो हर चीज़ ही बदल ही गई ना। पहले संगीत का कानों के लिए बनता था, अभी आंखों के लिए बनता है, वीडियो के लिए बनता है, दो ढाई मिनट का, तीन मिनट का। उसी तरह फिल्म का भी है, अभी प्लेटफॉर्म आ गया, ओ टी टी है, जितने इतना है इतने हैं कि वो लाएंगे कहाँ से नया स्टोरी, कहाँ से लाएंगे। तो हर कोई चाहता है कि मैं कुछ नयापन दिखाऊं, नए नए नएपन में वो कुछ ज़्यादा वायलेंटली कुछ दिखा देते, कुछ ज़्यादा ओवर एक्सपोज दिखा देते। सबका अपना अपना तरीका है, कोई डार्क कॉमेडी करता है, कोई क्या करता है, उसमें चलता है। अब Prime, Amazon Prime, Netflix और क्या क्या, और प्लस टॉकीज़, आदमी क्या क्या देखेगा, तो सब चलता है।
एटी नाइन में जो सफ़र शुरू हुआ था, यहाँ तक सेटिस्फाइड हैं आप उससे?
हमें तो शुक्र अदा करता हूँ मैं तो जो भी हूँ आज, तो वो जो मैंने नहीं सोचा था उससे ज़्यादा ऊपर वाले ने दिया है।
अपकमिंग प्रोजेक्ट्स कौन से हैं आप?
मेरा मेरा खुद का अपना चैनल है अल्ताफ़ राजा ऑफिशियल, तो मैं अपना जो भी भड़ास जो निकालनी हो मैं उस पर निकालता हूँ।
अभी रिसेंटली कोई एल्बम वगैरह आप?
मैं तो आते डालते रहता हूँ, गाने भी डालते रहता हूँ नए, और शायरी भी उसके अंदर कुछ ना कुछ इंतखाब डालते रहता हूँ, तो शॉर्ट्स भी अंदर डालते रहता हूँ, तो आपको सब नए मिल जाएंगे।
तो तुम तो ठहरे परदेसी जो है वो बहुत ज़्यादा हिट हुआ, और जो आपके दिल के सबसे करीब है वो सॉन्ग हम आपसे सुनेंगे और वहीं से हमारा ये प्रोग्राम भी इख्तिताम पे पहुँचे।
तो देखिए, मैंने उसमें एक गज़ल गाई थी, तुम तो ठहरे परदेसी एल्बम में, मेरी याद आई जुदाई के बाद। वो मेरे दिल के करीब थी बहुत, क्योंकि वो उस वक्त मैं एहसान मंद हूँ मरहूम कैसुल जाफरी साहब का, वो गज़ल उन्होंने हरिहरन साहब के लिए लिखी थी, उनका पैगाम तभी एल्बम बन रहा था। तो मैंने कहा कि कैसर साहब ये गज़ल तो बहुत अच्छी है, मैं शायद यूज़ कर सकता हूँ, मेरा एल्बम हो रहा है। बोले रख लो। मैं बोला हरिहरन जी, तो बोले उनके लिए मैं लिख दूंगा दूसरा, क्योंकि उनकी ट्यून पे लिखना है, तुमको गज़ल पसंद आई है, तुम रख लो। ये उनका बहुत, यानी वो उनकी तो अपना पंकज उधास साहब ने भी गज़लें गाई थी, सब ने गाए थे उनके गज़लें, इतने मशहूर शायर, लेकिन हमारे अब्बा से अच्छा याराना था, तो वो मैंने उसके कंपोज़ की थी। वो रोए बहुत बेवफाई के बाद, मेरी याद आई जुदाई के बाद, मेरी याद आई जुदाई के बाद।
बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे, और हम सब की यही दुआ है कि आप इसी तरीके से हम सबके दिलों पे राज करते रहें और आपकी आवाज़ यूं ही जो है हम सबके कानों में गूंजती रहे, हम उसका मज़ा लेते रहें। बहुत शुक्रिया आपका।
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, नवाजिश, करम, मेहरबानी। और लखनऊ की जनता को मैं कहूँगा कि मैं जब भी आता हूँ तो ढेर सारा प्यार देते, इसी तरह से प्यार देते रहिएगा।